हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आज मैं आपको बताऊंगा Hemo Forte syrup के बारे में। दोस्तों Hemo Forte syrup यानी कि इसके नाम से ही क्लियर है, जो कि आपके शरीर में खून की कमी को बेहतर करने के लिए इस्तेमाल की जाए, यानी कि यह आपके खून को अच्छा करने में मदद करती है, खून को एक तरह से टॉनिक की तरह इस्तेमाल करने में भी मदद करती है। तो आज मैं आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, जैसे कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ मिली होती है जिसकी वजह से आपके खून की कमी को दूर करता है, इसे आपको कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए, किस उम्र तक के इंसान को इसका इस्तेमाल करना चाहिए, कितने दिनों तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके क्या नुकसान हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या इसका प्राइस है, इस सब चीज़ की जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हेल्थ से संबंधित ऐसी ही वीडियो देखने को मिलती रहे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूँ Hemo Forte syrup के अंदर क्या क्या मिला होता है। तो दोस्तों इसमें मुख्य रूप से दो ही चीज़ें पाई जाती हैं। सबसे पहले तो इसके अंदर आयरन होता है जो कि पचास एम जी की मात्रा में होता है, और दूसरे नंबर पर इसके अंदर फोलिक एसिड होता है जो कि zero point five M G की मात्रा में प्रेजेंट होता है। आप इसके फ़ायदों के बारे में जानना चाहें तो फ़ायदों के बारे में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला फ़ायदा होता है यह हमारी खून की कमी को दूर करने में मदद करता है। अगर किसी भी इंसान के अंदर खून की कमी है जिसकी वजह से उसे बार बार चक्कर आते हैं, कमजोरी महसूस होती है, थकावट महसूस होती है, तो उस कमी को दूर करने के लिए आप इसका इस्तेमाल करना शुरू करें। इससे आपकी खून भी बेहतर हो जाएगा और खून की कमी में भी बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। इसका दूसरा फ़ायदा होता है आयरन की कमी को दूर करने के लिए। कभी कभार क्या हो जाता है, हमारे शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, तो आयरन की कमी को भी आप दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर वो सभी प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने आयरन की कमी को भी दूर कर सकते हैं। दोस्तों खून की कमी की वजह से एक रोग हो जाता है, इसका नाम है एनीमिया, यानी कि जिसको भी एनीमिया की दिक्कत हो जाए उसके लिए भी आप Hemo Forte syrup का इस्तेमाल करें। एनीमिया रोग को बेहतर करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसका चौथा फ़ायदा होता है भूख को बढ़ाने के लिए। अगर आपको भूख बिल्कुल नहीं लगती है या फिर आपको खाना खाना ही अच्छा नहीं लगता है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करना शुरू करें। यह आपके पाचन सिस्टम को तंदुरुस्त करने में मदद करेगा, आपकी बॉडी को हेल्थी बनाने में मदद करेगा और आपको भूख जो ना लगने की समस्या है उसको पूरी तरह से ठीक कर देगा। इसका पांचवा फ़ायदा होता है मासिक धर्म की शिकायतों को दूर करने के लिए। कभी कभार क्या होता है कि मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है, जिसकी वजह से जो फीमेल्स होती हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, उनके शरीर में कमजोरी आ जाती है। तो इस कमजोरी को दूर करने के लिए, मासिक धर्म से संबंधित सभी प्रकार की दिक्कतों को दूर करने के लिए भी आप Hemo Forte syrup का इस्तेमाल करें। यह आपके खून की कमी को दूर करेगा, आपके शरीर में जो कमजोरी है, थकावट है, इन सभी दिक्कतों को दूर करने में भी आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। तो आप इन सभी चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ अगर आप इसका इस्तेमाल अधिक मात्रा में कर लेते हैं तो आपको कौन कौन से नुकसान हो सकते हैं। सबसे पहले अगर आपकी बॉडी पर यह सूट ना हो तो भी आपकी बॉडी में कई प्रकार के साइड इफेक्ट नज़र आ सकते हैं, जैसे कि बॉडी पर लाल लाल चकत्ते आ जाना, आपको काफ़ी ज़्यादा ऐसा महसूस होगा कि आपको बुखार हो रहा है, आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर नज़र आएगी, या फिर आपको काला मल की दिक्कत आना, बहुत अधिक मात्रा में पेशाब संबंधी कोई दिक्कत बन जाना, या फिर आपके शरीर में किसी प्रकार की एलर्जी हो जाना, ऐसे आपको सिम्टम्स नज़र आ सकते हैं। तो आप इनके साइड इफ़ेक्ट को ज़रूर जानें। अगर आपको ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र आए तो तुरंत ही आपको इस सिरप को छोड़ देना चाहिए और अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ आपको इसे कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से पहले आप डॉक्टर की ज़रूर सलाह लें। फिर भी एक अडल्ट डोज के हिसाब से जिसकी भी उम्र अठारह साल से ऊपर है उसके लिए दस एम एल से लेकर बीस एम एल की मात्रा में दिन में दो बार इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। और जिनकी उम्र बारह साल से अठारह साल के बीच में है उनके लिए पाँच एम एल दिन में दो बार देने की सलाह दी जाती है। हमेशा इस सिरप का इस्तेमाल आपको खाना खाने के बाद ही करना चाहिए, खाना खाने से पहले आप इसका इस्तेमाल ना करें। अब मैं आपको बताता हूँ इस सिरप का इस्तेमाल करते समय आपको कौन कौन सी सावधानी बरतनी है। सबसे पहले तो आपको इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखना है, क्योंकि बच्चे इसे अनाप शनाप तरीके से भी पी सकते हैं, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में आयरन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और उन्हें आयरन का टॉक्सीमिया हो सकता है, जो कि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है। दूसरे नंबर पर जो भी गर्भवती महिला है या फिर किसी भी प्रकार के लिवर या किडनी का पेशेंट है, उसे हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तीसरे नंबर पर अगर कोई इंसान शराब का सेवन करता है तो शराब का सेवन करने वाले इंसान को इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर कोई धूम्रपान करता है तो धूम्रपान करने वाले इंसान को भी डॉक्टर से सलाह लेकर ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। कभी भी इस सिरप को आपको दिन में दो बार से ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी बॉडी में आयरन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपको आयरन से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत भी हो सकती है। अब मैं आपको बताता हूँ इसके प्राइस के बारे में। दोस्तों जो सिरप होती है इसकी जो क्वांटिटी है लगभग तीन सौ एम एल के आसपास है। टॉप फार्मास्यूटिकल कंपनी इसे बनाती है, जिसका प्राइस लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास है। अगर आप इसे अपने नज़दीकी फार्मास्यूटिकल से लेते हैं या किसी प्रकार के मेडिकल स्टोर से लेते हैं तो आपको वहाँ पर दस से बीस परसेंट की छूट देखने को मिल जाएगी, तो आप वहाँ पर जाकर इसे आसानी से खरीद सकते हैं। आज की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।